Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Non Perfect Square Root की। ठीक है दोस्तों, जो Perfect Square Root होते हैं वो तो आप निकाल लेते हैं, लेकिन Non Perfect Square Root की ट्रिक बताऊंगा मैं दोस्तों आज आपको। आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए। देखिए क्वेश्चन स्क्रीन पर लिखा हुआ है सामने, यहाँ पर लिखा है दोस्तों रूट सिक्सटीन, मतलब रूट सोलह का आप स्क्वायर रूट निकालेंगे पूरा परफेक्ट होता है चार। पच्चीस का स्क्वायर रूट आपको पता है पाँच होता है, और छत्तीस का स्क्वायर रूट आपको पता है छः होता है। ये तो दोस्तों Perfect Square Root है, ये तो आप निकाल लेंगे, लेकिन Non Perfect Square Root सिखाऊंगा दोस्तों मैं आज आपको। जैसे रूट सेवन का आपको स्क्वायर रूट निकालना है तो कैसे निकालेंगे, रूट सेवन का आप स्क्वायर रूट निकालेंगे कैसे निकालेंगे। सेवन का तो कोई Perfect Square Root होता नहीं है, तो वही सिखाऊंगा मैं आज आपको कैसे निकालना है। क्लियर दोस्तों, आप देखिए सेवन आपको यहाँ पर दिया गया है, क्लियर है, आपको यहाँ पर दोस्तों सेवन दिया गया है, तो इस सेवन के पास में आपको ये देखना है कि इसके पास में Perfect Square कौन सा है। क्लियर है, तो सात के पास में Perfect Square कौन सा है दोस्तों, नौ। नौ क्या होता है दोस्तों, तीन का स्क्वायर होता है। क्लियर है, तीन का स्क्वायर होता है जो कि परफेक्ट है। क्लियर है, स्क्वायर देखना है आपको, जो संख्या दे रखी है उसके पास में कौन सा स्क्वायर है। ठीक है, नौ है आपका जो तीन का स्क्वायर होता है पूरा पूरा। ठीक है, अब नौ है, ये आपको बनाना है सात, तो नौ में से आप दो माइनस करेंगे तो सात बन जाएगा। आप सात को कैसे लिख सकते हैं, नौ माइनस दो को आप सात लिख सकते हैं। क्लियर है, अब देखिए नौ क्या है, नौ का आपको स्क्वायर रूट पता है परफेक्ट कितना होता है, नौ का स्क्वायर रूट तीन होता है। क्लियर है, माइनस दो है, माइनस दो कर दीजिए, और बट्टे में हमेशा क्या रखेंगे, इस वाली संख्या का डबल, तीन का डबल कितना हो जाएगा दोस्तों, छः हो जाएगा। क्लियर है, अब बस इसी को सॉल्व कर लेना है, आपका आंसर आ गया। ठीक है, इसको कटा लीजिए पहले, दो एकम दो, दो से कट जाएगा ये तीन बार, तीन त्रिक का नौ, नौ में से एक जाएगा कितना बचेगा, आठ बट्टे का तीन, आठ से भाग दे देंगे तीन में, तीन से भाग देंगे आठ में कितनी बार जाएगा, तीन दूने का छः, दो बचेगा नहीं जाएगा, कितना हो जाएगा बीस, तीन छिक्के अठारह, तो लगभग कितना आएगा टू पॉइंट सिक्स आएगा। क्लियर दोस्तों, जो भी आपका आंसर आता है पॉइंट में हमेशा लगभग में आता है, तो लगभग कितना आएगा टू पॉइंट सिक्स आ जाएगा रूट सेवन का स्क्वायर रूट। क्लियर दोस्तों, जितने स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी समझ में नहीं आया है, मैं आगे और भी एग्जाम्पल कराऊंगा जिससे कि आपका छोटी डिजिट हो चाहे बड़ी डिजिट हो दोनों ही क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, छोटी डिजिट से मैं स्टार्ट कर रहा हूं और बड़ी डिजिट तक कराऊंगा ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। बस आप वीडियो को अंत तक देखते रहिए। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है आपका रूट दस का आपको स्क्वायर रूट फाइंड करना है। अब दोस्तों रूट दस का कोई Perfect Square Root तो होता नहीं है, लेकिन आप इसे कैसे फाइंड करेंगे, देखिए जो तरीका मैं बता रहा हूं उस तरीके से आप फाइंड करेंगे। यहाँ पर दस है, अब दस के पास में कौन सा परफेक्ट स्क्वायर है ये आपको पता करना है। तो दस के पास में नौ संख्या ऐसी है जो परफेक्ट स्क्वायर होती है, किसका, तीन का परफेक्ट स्क्वायर होती है। तो आपको जो संख्या दी जाए उसके पास में ये देखना है कि कौन सी संख्या स्क्वायर में है, नौ स्क्वायर में है, ठीक है। यहाँ पर दस है तो दस कैसे बनेगा, नौ में एक जोड़ देंगे दस बन जाएगा। इस दस को आप ऐसे भी तो लिख सकते हैं नौ प्लस वन, क्लियर लिख लिया। आप देखिए नौ का वर्गमूल निकालेंगे, नौ का स्क्वायर रूट कितना होता है तीन, क्लियर है। इसमें क्या करेंगे आप प्लस वन करेंगे, ये वाला जो है, ठीक है। और बटे में क्या रखना है हमेशा इस वाली संख्या का डबल, तीन का डबल कितना हो जाएगा छः। अब छः का मल्टीप्लाई करेंगे, छः में तीन में छः तीन अठारह, अठारह में एक जोड़ देंगे कितना हो जाएगा उन्नीस बट्टे छः। अब छः से भाग दे दो, इसमें कितनी हो जाएगा छः तिहाई अठारह, एक बचेगा कितना हो जाएगा दस, तो छः एकम छः कटेगा, तो तीन पॉइंट एक आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। तो दस का आपको स्क्वायर रूट निकालना था कितना हो जाएगा लगभग तीन पॉइंट एक हो जाएगा। आगे दोस्तों एक और एग्जाम्पल है, इसे देखिए ग्यारह का स्क्वायर रूट आपको फाइंड करना है, ठीक है। ग्यारह का स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे तो ग्यारह के पास में ऐसी कौन सी संख्या है जो प्रॉपर स्क्वायर होती है, नौ है दोस्तों, यहाँ भी नौ थी, क्लियर है। देखिए नौ है, ग्यारह चाहिए आपको तो नौ में दो जोड़ देंगे आपको ग्यारह बन जाएगा, क्लियर है, ग्यारह बन गया। आप देखिए नौ का स्क्वायर रूट कितना होता है तीन, प्लस कर देंगे दोस्तों इसमें कितना दो, बटे में क्या आएगा हमेशा इसका डबल आएगा, कितना आ जाएगा तीन का डबल छः, क्लियर है। इसे कटा के छोटा कर लो, दो एकम दो, दो तिहाई छः, तीन त्रिक का नौ, नौ में एक जोड़ेंगे दस बट्टे कितना हो जाएगा तीन। अब तीन से भाग दे दो कितनी बार जाएगा तीन त्रिक का नौ, एक बचेगा कितना हो जाएगा दस, फिर से तीन त्रिक का नौ चला जाएगा, फिर से तीन त्रिक का नौ, तो तीन पॉइंट तीन हो जाएगा दोस्तों। क्या रूट ग्यारह का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा तीन पॉइंट तीन। उम्मीद करता हूं सबकी समझ में आ रहा होगा। वीडियो को अंत तक देखते रहिए, कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं बचेगा जिसकी समझ में नहीं आया हो। बस आप वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए, क्लियर है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है रूट तेरह का स्क्वायर रूट आपको फाइंड करना है, ठीक है। रूट तेरह का स्क्वायर रूट, प्रॉपर स्क्वायर तो इसका कुछ होता नहीं है स्क्वायर रूट, तो इसका हम फाइंड करेंगे कैसे। तेरह के पास में आपको ये देखना है कि कौन सी संख्या प्रॉपर स्क्वायर होती है। तो तेरह के पास में दोस्तों कौन सी संख्या आपकी प्रॉपर स्क्वायर है, आप देखेंगे दोस्तों सोलह होती है, जो कि चार का प्रॉपर स्क्वायर होती है सोलह, ठीक है। तो हमें वही संख्या लेनी है जो प्रॉपर स्क्वायर हो उस संख्या के पास में, ठीक है। अब देखिए तेरह आपको बनाना है तो सोलह में से क्या करेंगे आपको तीन माइनस करना पड़ेगा तो आपको तेरह बन जाएगा। तेरह को आप क्या लिख सकते हैं सोलह माइनस तीन, सोलह इसलिए लिखा है क्योंकि सोलह आपका प्रॉपर स्क्वायर होता है, ठीक है। समझ में आ गई बात। अब देखिए चार का स्क्वायर रूट निकालेंगे, सोलह का स्क्वायर रूट चार होता है, माइनस करेंगे थ्री, बट्टे में हमेशा क्या आएगा, इस वाली संख्या का डबल आएगा, मतलब आठ आ जाएगा। क्लियर दोस्तों, आठ आ गया। अब देखिए आठ चौके बत्तीस, बत्तीस में से तीन माइनस कर देंगे कितना हो जाएगा, उनतीस बट्टे आठ। आठ से भाग दे दो, इसमें कितनी बार जाएगा, आठ तिहाई चौबीस जाएगा, पाँच बचेगा नहीं जाएगा, पॉइंट लग जाएगा, कितना हो जाएगा पचास, आठ छिंग अड़तालीस तक कटेगा, तो तीन पॉइंट तीन पॉइंट छः हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर। रूट तेरह का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा दोस्तों, रूट तेरह का इसका आप स्क्वायर रूट निकालेंगे कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट सिक्स हो जाएगा। अब इसको देखिए सोलह मान करके किया है आपने, अगर आप चाहें तो देखिए तेरह के पास में दूसरी कौन सी संख्या है जो कि पूरा वर्ग होता है, तो कौन सी संख्या दोस्तों, आप यहाँ पर देखेंगे नौ। क्लियर है, नौ क्या होता है दोस्तों, तीन का स्क्वायर होता है प्रॉपर। ठीक है, तो तेरह के पास में नौ एक ऐसी संख्या है जो पूर्ण वर्ग होती है, नौ है, आपको कितना बनाना है तेरह, तो इसमें चार जोड़ना पड़ेगा तभी तो तेरह बनेगा। अब देखिए नौ का स्क्वायर रूट कितना होता है दोस्तों, तीन होता है, प्लस करिए उसमें चार, बटे में क्या आएगा, हमेशा इसका डबल आएगा, मतलब छः। ठीक है, दो से काट दो दो बार, दो से काट दो तीन बार, तीन त्रिक का नौ, नौ में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा ग्यारह बट्टे तीन, तीन से काट दो कितनी बार जाएगा, तीन त्रिक का नौ, दो बचेगा नहीं जाएगा, कितना हो जाएगा बीस, तीन छिक्के अठारह हो जाएगा बीस में, तो तीन पॉइंट सिक्स ऐसे भी आपका आंसर आ गया। यहाँ भी तीन पॉइंट सिक्स आ रहा था, यहाँ भी तीन पॉइंट सिक्स आ रहा था। इसके पास में चाहे तो इससे ज़्यादा चाहे इससे पहले कोई सी भी संख्या ले लीजिए जो पूर्ण वर्ग हो। ठीक है, इससे आगे दोस्तों सोलह पूर्ण वर्ग थी और इससे पहले नौ आपकी पूर्ण वर्ग है, कोई सी भी संख्या ले लीजिए जो पूर्ण वर्ग हो, आपका आंसर एक ही आना है। ठीक है दोस्तों, अब थोड़ा बड़ी संख्या की तरफ बढ़ते हैं जिससे कि आपकी बड़ी संख्या का भी डाउट क्लियर हो जाए। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है रूट सतासी का आपसे पूछा गया है क्या होगा। और रूट सतासी थोड़ी बड़ी संख्या आ गई है, कोई बात नहीं, तरीका आपको पता है। ठीक है, अब आपको ये देखना है कि रूट सतासी के पास में ऐसी कौन सी संख्या है जो पूर्ण रूप से वर्ग है, तो आपको पता है इक्यासी एक ऐसी संख्या है जो पूर्ण रूप से वर्ग है। इक्यासी आ गया, आपको चाहिए सतासी, तो आपको इसमें जोड़ना पड़ेगा छः, तो इक्यासी प्लस छः आपका सतासी होता है। क्लियर दोस्तों, बराबर। अब इसका स्क्वायर रूट निकालिए, इक्यासी का स्क्वायर रूट क्या होता है आपको पता है नौ होता है, नौ में प्लस कर दीजिए छः को, बट्टे में क्या आएगा हमेशा इसका डबल, मतलब कितना आ जाएगा अट्ठारह। क्लियर दोस्तों, यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं होगा। अब इसे कटा लीजिए, इसे कटाएंगे तीन से दो बार जाएगा, तीन से कटाएंगे छः बार जाएगा। ठीक है, छः का नौ मल्टीप्लाई कर दो, छः में चौवन, चौवन में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा छप्पन, बट्टे कितना छः। अब छः से इसमें भाग दे दीजिए, कितनी बारी जाएगा, ये चला जाएगा दोस्तों छः निम्मा चौवन, छः निम्मा चौवन तक चला गया, कितना बचेगा दो, दो में नहीं जाएगा तो पॉइंट कितना हो जाएगा बीस, तो छः तिहाई अठारह, तो नौ पॉइंट थ्री हो जाएगा आपका स्क्वायर रूट। रूट सतासी का स्क्वायर रूट आप निकालेंगे, इसका जब वर्गमूल आप निकालेंगे तो कितना हो जाएगा नौ पॉइंट तीन हो जाएगा। समझ में आ गई बात। देखिए यहाँ पर सैंतालीस का दिया गया है, इसका भी निकाल करके देख लेते हैं सैंतालीस का। अब सैंतालीस के पास में आपको देखना है कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग है। सैंतालीस के पास में आपको पता है दोस्तों उनचास पूर्ण वर्ग होती है। क्लियर है। आपको चाहिए सैंतालीस, तो उनचास में से दो माइनस करेंगे तो सैंतालीस हो जाएगा बराबर। उनचास का वर्गमूल कितना स्क्वायर रूट सात होता है, माइनस करेंगे दो, बटे में क्या आएगा हमेशा इसका डबल आएगा मतलब चौदह। इसे काट लो, दो एकम दो, दो सत्ते चौदह कटेगा, सत्तू सत्तू उनचास, उनचास में से एक माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा अड़तालीस बट्टे सात। अब सात से भाग दे दो, इसमें आपका आंसर आ जाएगा सात छिंगे बयालीस। क्लियर है। छः बचेगा नहीं जाएगा, पॉइंट लग जाएगा, सात हो जाएगा। ठीक है, तो सात अट्ठे छप्पन तक दोस्तों ये आपका चला जाएगा, तो सिक्स पॉइंट एट हो जाएगा क्या आपका सही आंसर। तो सैंतालीस का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा सिक्स पॉइंट एट हो जाएगा। क्लियर दोस्तों। थोड़ा और बड़ी संख्या की तरफ बढ़ते हैं जिससे कि बड़ी संख्या का डाउट और क्लियर हो जाए, थोड़ा और बड़ी संख्या का देख लेते हैं। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है रूट 114 का दे रखा है, 114 का आपको स्क्वायर रूट फाइंड करना है दोस्तों, कैसे फाइंड करेंगे? क्लियर है। तो वही तरीका है दोस्तों मैं अभी तक जो बताता आ रहा हूँ। ठीक है, 114 के पास में आपको ये देखना है कि कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग है। 114 के पास में 100 ले लेते हैं दोस्तों, 100 क्या है आपका पूर्ण वर्ग है। ठीक है, 100 आपका पूर्ण वर्ग है 10 का, आपको मालूम है 10 का, देखिए 10 का स्क्वायर करेंगे कितना होता है 100, तो 100 एक पूर्ण वर्ग है। ठीक है, अब ये 114 है, 100 तो आ गया, 114 के लिए क्या करेंगे 14 और जोड़ेंगे। क्लियर है, बराबर। अब इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे कितना हो जाएगा 10, प्लस का कितना करना है 14, बटे में क्या आएगा हमेशा इसका डबल आएगा मतलब 20। क्लियर है। अब इसे कटा के छोटा कर लो, दो से कटाएंगे सात बार जाएगा, दो से कटाएंगे दस बार जाएगा, दस का दस में मल्टीप्लाई करेंगे सौ, सौ में सात जोड़ेंगे कितना हो जाएगा एक सौ सात बटे में कितना दस हो जाएगा ये वाला। अब दस से इसमें भाग दे देंगे, एक जीरो है दोस्तों तो आपको पता है जब एक जीरो है तो एक संख्या बाद पॉइंट लग जाएगा, तो कितना हो जाएगा दस पॉइंट सात आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है, एक सौ चौदह का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा दस पॉइंट सात आपका आंसर आ गया। एक और बड़ी संख्या है दोस्तों कितना अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ का देख लेते हैं दोस्तों, अट्ठारह सौ का स्क्वायर रूट क्या आएगा। तो अट्ठारह सौ के पास में ऐसी कौन सी संख्या है जो पूर्ण रूप से आपका वर्ग है। अट्ठारह सौ के पास में दोस्तों कौन सी संख्या है सोलह सौ है। क्लियर है, सोलह सौ है। कैसे आपको मालूम है दोस्तों, आप चालीस का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह होता है और स्क्वायर में क्या होता है जीरो डबल हो जाता है, एक जीरो है तो दो जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो आपका कितना हो गया दोस्तों सोलह सौ क्या है आपका पूर्ण स्क्वायर है चालीस का। ठीक है, अब अठारह सौ में सोलह सौ तो आ गया, अठारह सौ बनाना तो दो सौ आपको और जोड़ना पड़ेगा तभी तो अठारह सौ होगा। हो गया। अब देखिए इसका आप स्क्वायर रूट निकाल लीजिए, सोलह का स्क्वायर रूट क्या होता है चालीस, प्लस का कितना करेंगे आप, 200 करेंगे। और बटे में आना क्या है आपको पता है, इसका हमेशा डबल आना है, ठीक है, इसका डबल आएगा हमेशा, तो कितना आ जाएगा इसका डबल, 800 आ जाएगा। क्लियर है, 800 आ गया। अब देखिए 1600 दोस्तों 40 का वर्ग होता है, ये 400 गलत लिखा हुआ है, यहाँ पर 40 होता है, ठीक है। 1600 का स्क्वायर रूट 40 होता है, 40 का डबल यहाँ पर कितना आएगा दोस्तों, 80 आ जाएगा, ये गलती से लिख गया, ठीक है दोस्तों। अब इसी को कटा लेना, ये 40 है, 40 का डबल यहाँ पर 80 आएगा। अब देखिए दोस्तों जीरो से यहाँ पर एक जीरो कट गया, क्लियर है। और मैं दो से इसे कटा लूँ कितनी बारी जाएगा, दो से जाएगा दोस्तों ये 10 बारी, और दो से इसे कटाऊंगा दोस्तों 4 बारी चला गया, और कट रहा है दोस्तों दो से ये 5 बार और दो से ये 2 बार और कट गया, तो दो का मल्टीप्लाई करूंगा 40 में 80 हो जाएगा, 80 में 5 जोड़ूंगा कितना हो जाएगा, 85 हो जाएगा, बटे में कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। अब दो से पचासी में भाग दे दो, दो चौके आठ, क्लियर है, दो दूने का चार, एक बचेगा नहीं जाएगा, पॉइंट लग जाएगा दस, दो पंजे दस, तो बयालीस पॉइंट पाँच आ जाएगा आपका आंसर। क्लियर दोस्तों, क्या आ जाएगा, बयालीस पॉइंट पाँच आ जाएगा। हमने इसको कटा के छोटा कर लिया, दो से दो से इसमें चालीस में गुना करेंगे अस्सी, अस्सी में पाँच जोड़ेंगे पचासी बटे दो, दो से भाग दे दो बयालीस पॉइंट पाँच, तो अट्ठारह सौ का स्क्वायर रूट कितना आ जाएगा दोस्तों, बयालीस पॉइंट पाँच आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन में किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों और बड़ी संख्या का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है रूट चौबीस सौ तिरपन का आपको स्क्वायर रूट फाइंड करना है, ठीक है, चौबीस सौ तिरपन का। अब आपको ये देखना है कि चौबीस सौ तिरपन के पास में कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग है, तो आपको मालूम है दोस्तों पच्चीस सौ आपकी पूर्ण वर्ग है। कैसे, पचास का दोस्तों स्क्वायर होता है कितना, पच्चीस सौ। कैसे, पाँच का स्क्वायर तो पच्चीस ही होता है और एक जीरो का डबल जीरो हो जाता है स्क्वायर में, ठीक है। तो पच्चीस सौ क्या होता है, पचास का पूर्ण स्क्वायर होता है। अब ये कितना है चौबीस सौ तिरपन, ये पच्चीस सौ है तो चौबीस सौ तिरपन के लिए माइनस करना पड़ेगा। क्लियर है, कितना माइनस करना पड़ेगा पच्चीस सौ में से सैंतालीस आपको माइनस करना पड़ेगा। क्लियर है, सैंतालीस माइनस करना पड़ेगा। अब देखिए पच्चीस सौ का स्क्वायर रूट कितना होता है दोस्तों, पचास होता है, माइनस का सैंतालीस बटे में क्या आएगा, हमेशा इसका डबल आएगा, ठीक है, हमेशा इसका डबल आएगा, मतलब कितना आ जाएगा, सौ आ जाएगा। क्लियर दोस्तों, सौ आ गया। अब सौ का मल्टीप्लाई कर देंगे पचास में तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका सौ का मल्टीप्लाई करेंगे इसमें तो ये कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार हो जाएगा। माइनस कितना करना है दोस्तों, सैंतालीस करना है, और बटे में कितना है दोस्तों आपका सौ है, ठीक है, समझ में आ रही है बात। तो पाँच हज़ार में से आप सैंतालीस को माइनस करेंगे, पाँच हज़ार में से जब आप सैंतालीस को माइनस करेंगे दोस्तों ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा चार हज़ार नौ सौ तिरपन हो जाएगा। अब इसमें क्या करेंगे आप सौ से भाग दे देंगे। अब देखिए दोस्तों दो जीरो हैं तो दो संख्या बाद पॉइंट लग जाएगा बस, तो उनचास पॉइंट तिरपन मैं इधर लिख देता हूँ, उनचास पॉइंट तिरपन हो जाएगा आपका सही आंसर।
ठीक है, चौबीस सौ तिरपन का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा, उनचास पॉइंट तिरपन। क्लियर है? उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आप सभी को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। आगे एक और क्वेश्चन लिखा हुआ है कि रूट सत्रह सौ अट्ठाईस का आपका स्क्वायर रूट क्या होगा। दोस्तों ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए देता हूं, ठीक है। अगर आपने वीडियो पूरा अच्छे से समझ लिया है और पूरा वीडियो आपकी समझ में आ गया है, ट्रिक आपको समझ में आ गई है, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए क्या आएगा। क्लियर दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए क्या आएगा। और वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, अगर अच्छा लगा हो तो दोस्तों में शेयर कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।